जय हिंद दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको एग्जाम पर्सपेक्टिव से Slave Dynasty के इंपॉर्टेंट रूलर्स और इंपॉर्टेंट event के बारे में बताने की कोशिश करूंगा। साथ ही हम ये भी देखेंगे कि इस डायनेस्टी के द्वारा कितने स्ट्रक्चर्स बनवाए गए थे भारत में। दोस्तों, Slave Dynasty को पढ़ने से पहले हमें सबसे पहले ये जानना होगा कि कैसे ये डायनेस्टी भारत में आई। ये बात है दोस्तों ग्यारह सौ इक्यानवे एडी की, जब भारत में फर्स्ट बैटल ऑफ तराइन लड़ा जाता है मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच में। बेसिकली दोस्तों, मोहम्मद गौरी गौरी डायनेस्टी का रूलर था, जो कि घौर रीजन से आया करता था, जो कि आज की डेट में अफगानिस्तान में लोकेटेड है। और इधर पृथ्वीराज चौहान लगभग पूरे राजस्थान पर रूल कर रहे थे। इस बैटल में दोस्तों पृथ्वीराज चौहान जीत जाते हैं, बट गौरी को मारते नहीं है। फिर अगले ही साल ग्यारह सौ बानवे में दूसरा बैटल लड़ा जाता है तराइन का, जिसमें पृथ्वीराज चौहान हार जाते हैं मोहम्मद ऑफ घौर यानी कि मोहम्मद गौरी से। और दोस्तों यहीं से गौरिड एम्पायर भारत में आना शुरू हो चुका था। साथ ही ग्यारह सौ चौरानवे में मोहम्मद घौरी ने जयचंद को भी हरा दिया और इसके बाद बारह सौ छह में ये पूरा एरिया गौरिड एम्पायर के अंडर में था। बट यहाँ पे एक कहानी है कि कैसे मोहम्मद घौरी ने ये पूरा एरिया अपने स्लेव कुतुबुद्दीन ऐबक को रूल करने के लिए दे दिया, जिस पर मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाई है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाके चेकआउट कर सकते हैं। अब दोस्तों बारह सौ छह में कुतुबुद्दीन ऐबक ने मोहम्मद घौरी के मरने के बाद दिल्ली सल्तनत पर Slave Dynasty स्टैब्लिश करते हुए खुद को रूलर डिक्लेयर कर दिया। साथ ही ये वहां की समाज के द्वारा लाख बख्श का टाइटल भी प्राप्त करता है, जो कि इसे इसलिए मिला था ताकि वहां के गरीब और जरूरतमंद लोगों को अपनी वेल्थ में से डिस्ट्रीब्यूट करता था। साथ ही इसने दिल्ली में क्वात उल इस्लाम मस्जिद बनवाया और अजमेर में अढ़ाई दिन का झोपड़ा भी बनवाया। साथ ही इसने ही कुतुब मीनार का construction स्टार्ट करवाया था अपने सूफी सेंट ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी के सम्मान में। फिर दोस्तों बारह सौ दस में चौगन खेलने के दौरान इसकी डेथ हो जाती है। चौगन बेसिकली पोलो गेम हुआ करता था। अब दोस्तों इसके मरने के बाद Slave Dynasty का रूलर बनता है Iltutmish, जो कि कुतुबुद्दीन ऐबक का दामाद था। और दोस्तों Iltutmish को ही Slave Dynasty का रियल फाउंडर माना जाता है और इसने रूलर बनते ही अपनी डायनेस्टी के कैपिटल को लाहौर से दिल्ली शिफ्ट किया। साथ ही कई हिस्टोरियंस ये भी मानते हैं कि इसने ही मंगोल के इन्वेजन्स को रोका था। साथ ही इसने ही टंका और जित्तल की करेंसी सिस्टम को इंट्रोड्यूस किया था। टंका बेसिकली सिल्वर कॉइन होता था और जित्तल कॉपर कॉइन। और इसने ही इक्ता सिस्टम की शुरुआत भी की थी, जिसमें जो जमीनें होती थी वो सोल्जर्स और नोबिलिटी को मिला करती थी। साथ ही इसने ही चहलगनी सिस्टम को एस्टैब्लिश किया था। चहलगनी सिस्टम में बेसिकली चालीस एजुकेटेड या ग्रेटफुल मेंबर होंगे, राज्य के, जो राजा के दरबार में बैठेंगे अपनी सलाह रखने के लिए। और इसी के राज्य में दोस्तों कुतुब मीनार की construction भी कंप्लीट कराई गई थी। फिर दोस्तों समय बीतता गया और बारह सौ छत्तीस में Iltutmish की डेथ हो जाती है और इनके मरने के बाद दोस्तों इनकी बेटी रजिया सुल्तान रूलर बनती है Slave Dynasty की, जो कि पहली और आखिरी मुस्लिम वुमेन रूलर थी जिसने दिल्ली पर रूल किया था। लेकिन दोस्तों इनके रूलर बनने में भी काफ़ी दिक्कतें आई थी, क्योंकि जो नोबल्स होते थे वो नहीं चाहते थे कि एक लड़की रूल करे उनके ऊपर, लेकिन फिर भी ये रूलर बनी। साथ ही इतिहासकारों ने इन्हें काफ़ी कुशल रूलर माना है। फिर दोस्तों रजिया सुल्तान रूलर रहते हुए मलिक इख्तियार उद्दीन अल्तुनिया से शादी कर लेती हैं, जो कि भटिंडा का गवर्नर था। लेकिन दोस्तों सत्ता के लिए रजिया सुल्तान को उसके भाई के एक छोटी सी आर्मी के द्वारा मार दिया जाता है और इन्हें सक्सीड किया जाता है मुइजुद्दीन बरहम शाह के द्वारा। दोस्तों इसके बाद कई रूलर्स आते हैं बारह सौ चालीस से बारह सौ पैंसठ तक, लेकिन वो उतने काबिल कुशल नहीं होते हैं, जिस कारण लगभग सभी एग्जामों में उनसे सवाल नहीं आता है। और फिर दोस्तों बारह सौ छियासठ एडी में Slave Dynasty के रूलर बनते हैं Ghiyasuddin Balban और इन्होंने लगभग पूरे Slave Dynasty पर एक स्ट्रॉन्ग और सेंट्रलाइज्ड गवर्नमेंट एस्टेब्लिश की। साथ ही दोस्तों इन्होंने चहलगनी के सिस्टम को तोड़ दिया, यानी वो जो चालीस लोग बैठते थे उन्हें हटा दिया ताकि ये रूलर बनने का प्रोसेस मोनार्की रख सकें, यानी बिना किसी ओपिनियन के राजा किसी को भी राजा बना सकता था। साथ ही इन्होंने अपनी आर्मी को स्ट्रॉन्ग करने के लिए दीवान ई अर्ज भी एस्टेब्लिश किया, जो कि मिलिट्री डिपार्टमेंट होता है। और फिर दोस्तों इन्होंने ब्लड एंड आयरन की पॉलिसी भी अडॉप्ट की ताकि ये लॉ और ऑर्डर प्रॉब्लम्स को रिस्टोर कर पाए और इन्होंने जिल इलाही का टाइटल भी अडॉप्ट किया। फिर दोस्तों बारह सौ सत्तासी में Ghiyasuddin Balban की डेथ हो जाती है और उसके बाद रूलर बनता है उसका ग्रैंड सन काइकोबाद, जिसको उतना कुशल रूलर नहीं माना जाता है और इसको ही खिलजी फैमिली द्वारा मारा जाता है। और यहाँ से शुरू होता है खिलजी डायनेस्टी, जिसको मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। अगर दोस्तों आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।